आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो बच्चों, यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है कि मीटर सेतु की सहायता से किसी तार का प्रतिरोध ज्ञात करने की विधि का वर्णन निम्नलिखित शीर्षों के आधार पर कीजिए, ठीक है? विद्युत परिपथ का चित्र बना के और सूत्र की स्थापना करके। तो पहले तो हम समझ लेते हैं बच्चों मीटर सेतु क्या है। देखिए मीटर सेतु की अगर हम बात करें तो इसका उपयोग हम देखिए ये होता है व्हीट स्टोन सेतु सिद्धांत पे कार्य करता है, ठीक है बच्चों। मीटर अगर हम सेतु की बात करें तो यहाँ पे हम लिखते हैं बच्चों सबसे पहले किया है व्हीट स्टोन सेतु सिद्धांत पे कार्य करता है, ठीक है बच्चों। व्हीट स्टोन सेतु, व्हीट स्टोन सेतु के सिद्धांत पे कार्य करता है, ठीक है बच्चों। यह व्हीट स्टोन सेतु सिद्धांत पर आधारित है या सिद्धांत पर कार्य करता है बच्चों, ठीक है, सिद्धांत पर आधारित है, ठीक है, आधारित है। और यहाँ पे हम देखते हैं बच्चों कि ये जो उपकरण है इसकी सहायता से हम क्या क्या करते हैं बच्चों, किसी भी चालक तार के प्रतिरोध को ज्ञात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं बच्चों इस उपकरण की सहायता से, इस उपकरण की सहायता से, इस उपकरण की सहायता से हम क्या करते हैं बच्चों, इस उपकरण की सहायता से किसी चालक का प्रतिरोध ज्ञात किया जाता है, ठीक है। इस उपकरण की सहायता से किसी चालक का, किसी चालक का हम क्या करते हैं बच्चों, प्रतिरोध ज्ञात करते हैं, ठीक है। किसी चालक का प्रतिरोध, प्रति, प्रतिरोध ज्ञात करते हैं, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पे देखते हैं बच्चों, पहले तो इसका हम एक विद्युत परिपथ चित्र बनाते हैं, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे अगर हम देखें बच्चों तो हम क्या लेते हैं, एक तो हम यहाँ पे लेते हैं बच्चों तार, और इस तार पे हम क्या लगाते हैं बच्चों, एक स्केल भी लगा के रखते हैं, ठीक है, जो क्या बताता है बच्चों, इस तार की लंबाई को बताता है, ठीक है। तो ये मान लेते हैं बच्चों ये स्केल है और ये तार है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं बच्चों कि ये वाला भाग जो है स्केल है, ठीक है, और ये वाला भाग जो है बच्चों चालक, ये ये क्या है बच्चों, यहाँ पे मान लेते हैं ये ये अच्छा इसकी लंबाई भी निश्चित लेते हैं बच्चों, एक मीटर लंबाई का चालक तार लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, एक मीटर लंबाई का, एक मीटर लंबाई का एक मीटर लंबाई का तार है ये, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पे देखिए हम क्या देखते हैं बच्चों, यहाँ पे हम देखते हैं कि इसके साथ हम क्या लगाते हैं, इसके साथ हम लगाते हैं बच्चों एक ज्ञात प्रतिरोध, ये हमारा है बच्चों ज्ञात प्रतिरोध एस, ठीक है। ज्ञात प्रतिरोध का मतलब इसकी वैल्यू हमें पता है, ठीक है बच्चों। अब इसी के साथ हम क्या लेते हैं बच्चों, इसी के साथ हम लेते हैं एक अज्ञात प्रतिरोध, जिसका प्रतिरोध हमें यहाँ पे निकालना है, ठीक है। इसका प्रतिरोध हमें यहाँ पे निकालना है, ठीक है। तो ये हो जाता है बच्चों हमारा एस, मान लेते हैं ये प्रतिरोध हम मान लेते हैं बच्चों आर, और इसको हम मान लेते हैं एस, और ये हो जाएगा बच्चों मान लेते हैं अज्ञात प्रतिरोध, जिसका मान हमें निकालना है, ठीक है, अज्ञात प्रतिरोध। अब इसके साथ हम क्या कनेक्ट करते हैं बच्चों, एक यहाँ पे हम गैल्वेनोमीटर कनेक्ट करते हैं, ठीक है। गैल्वेनोमीटर होता है बच्चों जो धारा के विक्षेप को बताता है, ठीक है। और इसके साथ एक जॉकी लगा होता है बच्चों जो इस तार से कनेक्ट करते हैं, ठीक है। अब इसके ए सिरे पे हम क्या धारा प्रवाह के लिए एक बैटरी लगा देते हैं, ठीक है बच्चों। एक यहाँ पे हमने लगा दिया बच्चों बैटरी, और इसके साथ हमने क्या लगा दी बच्चों, एक कुंजी लगा दी, ठीक है। अब यहाँ पे हमें क्या ज्ञात करना है बच्चों, एस ज्ञात करना है, ठीक है। तो ये तो हो जाएगा बच्चों हमारा चित्र। अब सूत्र का निगमन कर लेते हैं बच्चों। यहाँ पे देखेंगे बच्चों सूत्र, सूत्र हो जाएगा बच्चों। अब यहाँ पे ऐसा देखते हैं बच्चों, इस चालक तार का कुछ ना कुछ प्रतिरोध होगा बच्चों, मान लेते हैं इसका प्रतिरोध, या फिर ऐसा कह सकते हैं बच्चों एकांक लंबाई का प्रतिरोध हम ले लेते हैं, ठीक है। मतलब एकांक लंबाई का प्रतिरोध यहाँ पे आर मानते हैं, ठीक है। एकांक लंबाई का प्रतिरोध स्मॉल आर है, ठीक है बच्चों, एकांक लंबाई का प्रतिरोध है ये। और हम क्या देखते हैं बच्चों, जो एकांक लंबाई का ये प्रतिरोध है, यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं बच्चों कि ये किसका है बच्चों, मान लेते हैं इसकी लंबाई एल ए बी है, इस एल ए बी तार की लंबाई है, ठीक है बच्चों, इस लंबाई वाले तार का प्रतिरोध है ये। अब हम मान लेते हैं बच्चों कि ये जॉकी है, ठीक है। जॉकी को हम क्या देखते हैं बच्चों, जब इसको हम यहाँ पे इस तार में टच करते हैं, ठीक है, किसी भी बिंदु पे टच करते हैं तो इसमें क्या होता है, विक्षेप होता है। एक बिंदु ऐसा होता है बच्चों कि जब इस बिंदु पे जो प्रतिरोध है, विभव है, इस बिंदु पे विभव क्या हो जाता है बच्चों, समान हो जाता है, और इसमें धारा का प्रवाह क्या होता है बच्चों, शून्य हो जाता है। ये कहलाती है बच्चों संतुलन की अवस्था। और इस संतुलन की अवस्था में हम क्या देखते हैं बच्चों कि मान लेते हैं ये बिंदु जे पे क्या होती है, संतुलित होती है, तो ए और जे के बीच का जो प्रतिरोध है क्या हम बता सकते हैं बच्चों, बिल्कुल प्रतिरोध मान लेते हैं क्यू है, ए और जे के बीच का, क्या इसे हम लिख सकते हैं बच्चों, क्यू प्रतिरोध जो हो जाएगा, यहाँ पे क्यू प्रतिरोध और यहाँ पे मान लेते हैं बच्चों इसका प्रतिरोध टी, ठीक है बच्चों। सो यहाँ पे अगर हम देखें तो हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं बच्चों कि क्यू ए जे बराबर हो जाएगा बच्चों, एकांक लंबाई का प्रतिरोध हमें पता है, और ये संतुलन की दूरी जो है बच्चों मान लेते हैं क्या है, एक्स दूरी पे क्या होता है, संतुलित होता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा एकांक लंबाई का प्रतिरोध आर है तो एक्स लंबाई का प्रतिरोध कितना हो जाएगा बच्चों, आर इंटू एक्स हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार हम निकाल सकते हैं बच्चों प्रतिरोध, इसको मान लेते हैं बच्चों पी है, चलिए ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा बच्चों पी जे बी, तो एकांक लंबाई का प्रतिरोध आर है तो कितनी लंबाई होगी बच्चों, इसकी लंबाई हो जाएगी टोटल, यहाँ पे लिख सकते हैं बच्चों ए, कितना है, एक मीटर लंबाई या सौ सेंटीमीटर लिख लेते हैं, ठीक है। तो इसके स्थान पे हम सौ सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं, ठीक है बच्चों, कितना लिख सकते हैं, सौ सेंटीमीटर। तो सौ माइनस का क्या हो जाएगा बच्चों, एक्स, राइट। तो यहाँ पे इसे हम लिख सकते हैं बच्चों कि बचे हुए तार की लंबाई सौ माइनस एक्स, ठीक है। तो इस तार का प्रतिरोध कितना हो जाएगा बच्चों, पी जे बी, ओके। अब यहाँ से देखिए बच्चों हम क्या लिखते हैं, यहाँ से अगर हम देखें संतुलन की अवस्था में, संतुलन की अवस्था में हम जानते हैं बच्चों कि व्हीट स्टोन जो होता है बच्चों, संतुलित अवस्था में हम क्या लिख सकते हैं बच्चों कि इनका जो प्रतिरोध हो जाएगा आर और क्यू का अनुपात बराबर हो जाएगा एस और पी प्रतिरोध के अनुपात के, ठीक है बच्चों। आर अपान क्यू बराबर हो जाएगा बच्चों एस अपान क्या हो जाएगा ये पी, सही है बच्चों। अब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं प्रतिरोध आर, तो ये तो हमारा है ज्ञात प्रतिरोध, क्यू हमें आप यहाँ पे हमने निकाला है, हमें निकालना है एस है, तो एस बराबर हम कर सकते हैं, कर सकते हैं बच्चों, ये हमारा अज्ञात जो हमें निकालना है, तो R upon Q into P, right है। तो एस बराबर हमें मिलेगा बच्चों, आर हमें मालूम है, क्यू यहाँ पे हमने निकाला बच्चों आर इंटू एक्स, और पी की अगर बात करें बच्चों तो पी है R into hundred minus X, ठीक है। तो यहाँ से हो जाएगा बच्चों आर से आर ये कैंसिल है और एस बराबर हो जाएगा बच्चों R upon X into hundred minus X, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा बच्चों प्रतिरोध का सूत्र, जो अज्ञात प्रतिरोध निकालना है, ठीक है, जिस चालक तार का अज्ञात प्रतिरोध निकालना है उसके लिए सूत्र है। सो थैंक यू बच्चों। यहाँ पे आप देखेंगे बच्चों सूत्र, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं बच्चों,
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।